अलेकूम आज हमारा फजराफ मैच जो के था दो बज़े लेकिन अब फजराफ होगी है X11 वर्सेज शेख 11 दर्मियान अब देखते हैं इंशालला पिछ की सुरह दाल सर्दी यह कह रही है बहुत ताइट और बहुत जादा सर्दी हो रही है इंशालला मदा आने वाला है शेख 11 का स्कोर यह है कि तीन मैं से दो मैच जीत गया है और एक मैच आड़ गया है अब देखें इंशालला टीम हमारी पहुच गई है दोनो असद बाई और मैं हम दोनों लेट हो गए थोड़ा चलें इंशालला मिलते हैं विरेक के बाद असलाम अरीक यह हमारी टीम प्रेटिस करते हो है रमीद और अब्दुनौर हो जाएंगे भी आई देना इमाद बाई यह अब्दुल्ला बॉलिंग करते हो रमीद बाई आई है रमीद भाई हमारे बॉल आ लेकिन अज बैटिंग कर रहे बैटिंग के फरायत अंजाम देरे है आज मुझे लग रहा है नो बॉलिंग छोड़ दी ए दोन और बॉलिंग करते होगे यह माद बाई बॉलिंग गरते होगे अभण दूला इमाद पाई अब्दॉन्नूर अब्दॉल्ला रमीज और ये पिच प्रपरेशन हो ये देखते हैं था ये तीन पिच है फस्ट देन सेकिंड देन थार्ड आज अमान में हो सकता है इस पीच वाली वी पिच पो पिच के हावाले दे इंशाल्ला बात करेंगे ग्राउंड मेंज ये देख सकते हैं पिच रोलिंग होते हुए ग्राउंड में अबना रोलिंग करते हुए ये विगेट आज की देख सकते हैं ये हमारी विगेट्स दोनों विगेट्स था यहान है लेकिन बेसिकली कल रात को यहां मैच हुआ है तो पिस यह कह रहे हैं कि याले विगेट्स काफी पॉंसी है और स्पिन विगेट्स भी ज्यादा अच्छा है और ग्राउंड का लिए कि आप सर्दिया है तो इस टाइम तो ज्यादा होस होती है तो अभी ग्राउंड ज्यादा गीला है लेकिन इन्शाल्ला जैसे सुरज निकलता रहेगा मैच है शेख 11 टीन मैंसे दो मैच जीती है एक हारी है चौदा मैच हमारा एक्स एक्स 11 वर्सेज शेख 11 दर्मियान है बागी हमारी शेख 11 के टीम मापर प्रैक्टिस करते हुए और आपको हम टीम पिछ की रिपोर्ट देते हुए यह पिछ श्राए मिलते है इन्शाला यह अलग विलॉक के साथ जब तक के लिए अलाहा फ़िजों नासे यह देख सकते हैं यह देखें भर पूर गीला हो रहा है यह आप देख सकते मेरे हाथ नमी बतारी हो गी आत्मने और टास हो गई है वहाँ जाकर पता करते हैं कि बैटिंगा फ कि क्या पाता है को गाता है माशनला यह संद्राइज वे टीवी सामने एक्स एलेवन और वे टीवी शेयक अब देखते हैं इन दोनों में से किस विगट पर मैच होता है चलें इंशालला मिलते हैं बैटिंग के लिए ओक अलाफिस